नमस्कार, मेरे प्यारे देश्वासियों, आज मैं अपनी बात की शुरुवात एक वेद वाक्य के साथ करना चाहता हूँ कुरुतम में दक्षिने हस्ते, जयो में सव्याहित हूँ इस बात को भारत के संदर्व में देखें, तो बहुत सीधा साधा अर्थ यही है हमारे देश ने एक तरफ करतेव का पालन किया, तो दूसरी तरफ उसे बड़ी सफलता भी मिली कल 21 अक्तुबर को भारत ने वन बिलियन सो करोड वैक्सिन डोज का कठीन लेकिन असाधारन लक्ष प्राप्त किया है इस उपलब्दी के पीछे एक सो तीस करोड देश वासियों की करतव्य शक्ति लगी है इसलिए ये सफलता भारत की सफलता है हर देश वासी की सफलता है मैं इसके लिए सभी देश वासियों को रदय से बधाई देता हूँ साथियों सो करोड वैक्सिन डोज ये केवल एक आंकड़ा नहीं है ये देश के सामर्थ का पतिबिम्ब है इतिहास के नए अध्याय की रचना है ये उस नए भारत की तस्वीर है जो कठीन लक्ष निर्धारित कर उन्हें हासिल करना जानता है ये उस नए भारत की तस्वीर है जो अपने संकल्पों की सिद्धी के लिए परिश्रम की पराकाष्ठा करता है साथियों आज कई लोग भारत के वैक्सिनेशन प्रोग्रेम की तुन्ना दुनिया के दूसरे देशों से कर रहे हैं भारत ने जिस तेजी से सो करोड का वन बिलियन का आकड़ा पार किया है उसकी सराना भी हो रही है लेकिन इस विश्लेशन में एक बात अक्सर छूड जाती है कि हमने ये सुरुवात कहां से की है दुनिया के दूसरे बड़े देशों के लिए वैक्सिन पर रिसर्च करना वैक्सिन खोजना इसमें दस्रकों से उनकी महारत हैं एक्सपर्टाइज थी भारत अधिक तक इन देशों की बनाई वैक्सिनेशन पर ही निर्फर रहता था हम भार्चे मंगवाते थे इसी वज़े से जब सो साल की सबसे बड़ी महामारी आई तो भारत पर सवाल उठने रगे क्या भारत इस वैस्ट्रीक महामारी से लड़ पाएगा भारत दूसरे देशों से इतनी वैक्सिन खरेने का पैसा कहां से लाएगा भारत को वैक्सिन कब मिलेगी भारत के लोगों को वैक्सिन मिलेगी भी या नहीं क्या भारत इतने लोगों को टिका लगा पाएगा कि महामारी को फैलने से रोक सके बांती भांती के सवाल थे लेकिन आज ये सो करोड वैक्सिन डोज हर सवाल का जवाब दे रहा है भारत ने अपने नागरिकों को सो करोड वैक्सिन डोज लगाई हैं और वो भी मुप्त बिना पैसा लिये साथियों सो करोड वैक्सिन डोज का एक प्रभाव ये भी होगा कि दुनिया अब भारत को कोरोना से जादा सुरक्षित मानेगी एक फार्मा हप के रुप में भारत को दुनिया में जो स्विक्रूती मिली हुई है उसे और मजबूती मिलेगी कि पूरा विश्व आज भारत की इस ताकत को देख रहा है मैसूस कर रहा है साथियों भारत का वैक्सिनेर्शन अभ्यान सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास का सबसे जीवंत उधारन है कोरोना महामारी की सुरुवात में ये भी आशंकाय व्यक्त की जा रही थी कि भारत जैसे लोकतंत्र में इस महामारी से लड़ना बहुत मुश्किल होगा भारत के लिए भारत के लोगों के लिए ये भी कहा जा रहा था कि इतना संयम इतना अनुशासन यहां कैसे चलेगा लेकिन हमारे लिए लोकतंत्र का मतलब है सबका साथ सबको साथ लेकर देश ने सबको वैक्सिन मुक्त वैक्सिन का अभ्यान शुरु किया गरीब अमीर गाव शहर दूर सुदूर देश का एकी मंत्र रहा कि अगर बिमारी भेगभाव नहीं करती है तो वैक्सिन में भी बेद भाव नहीं हो सकता है इसलिए यह सुनिस्चित किया गया कि यह वैक्सिनेशन अभ्यान पर वियाई पी कल्चर हावी न हो कोई कितने ही बड़े पत्पर क्यों न रहा हो कि टना ही धनी क्यों न रहा हो उसे वैक्सिन सामान्य नागरिकों की तरह ही मिलेगी साथियों हमारे देश के लिए ये भी कहा जा रहा था कि यहां ज्यादा तर लोग टीका लगवाने के लिए आएंगे ही नहीं दुनिया के कई बड़े विक्सित देशों में आज भी वैक्सिन हेजिटेंसी एक बड़ी चुनोती बन गई है लेकिन भारत के लोगों ने सौ करोड वैक्चिन डोड लेकर ऐसे लोगों को निरुत्तर कर दिया है कि साथियों किसी अभियान में जब सबका प्रयास सबका प्रयास जुड़ जाता है तो परिराम अदभूत ही होते हैं हमने महामारी के खलाप देश की लड़ाई में जन भागीदार को अपनी पहली ताकत वराया फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस बनाया देश ने अपनी एक जुड़ता को उर्जा देने के लिए ताली थाली बजाई दीए जलाए तब कुछ लोगों ने कहा था कि क्या इससे बिमारी भाग जाएगी लेकिन हम सभी को उसमें देश की एकता दिखी सामोहिक शक्ति का जागरण दिखा इसी ताकत ने कोवीड वेक्सिनेशन में आज देश को इतने कम समय में सो करोड तक पहुंचाया है कि कितनी ही बार हमारे देश ने एक दिन में एक करोड टीका करन का आकड़ा पार किया है यह बहुत बड़ा सामर्त है प्रबंद काउशल है टेक्नलोजी का बहतरी निस्तमान है जो आज बड़े-बड़े देशों के पास भी नहीं है साथियों भारत का पूरा वैक्सिनेशन प्रोग्राम विज्ञान की कोख में जन्मा है विज्ञानिक आधारों पर पन्पा है और वैज्ञानिक तरीकों से चारों दिशाओं में पहुंचा है हम सभी के लिए गर्व करने की बात है कि भारत का पूरा वैक्सिनेशन प्रोग्रेम साइन्स बॉन साइन्स ड्रिवन और साइन्स बेज रहा है वैक्सिन बनने से पहले और वैक्सिन लगने तक इस पूरे अभ्यान में हर जगह साइन्स और साइन्टिफिक एप्रोच शामिल रही है हमारे सामने चुनवती मैनुफेक्टरिंग को लेकर भी थी प्रोडक्शन को स्केल अप करने की भी थी इतना बड़ा देश इतनी बड़ी आबादी उसके बाद अलग अलग राज्यों में दूर दराज इलाकों में समय से वैक्शिन पहुंचाना ये भी किसी भागी रतकारे से कम नहीं था लेकिन वैज्यानिक तौर तरीकों और नए नए इनोवेशन से देश ने इस चुनोतियों के समाधान तला से और साधन स्पीड से संसाधनों को बढ़ाया गया किस राज्य को कितनी वैक्शिन कब मिलनी चाहिए किस इलाके में कितनी वैक्शिन पहुंचनी चाहिए इसके लिए भी वैज्यानीक फर्मिले के तहर काम हुआ हमारे देश ने कोविन प्रेटफॉर्म की जो व्यवस्ता बनाई है वो भी विश्व में आकरशन का केंद्र है भारत में बने कोविन प्रेटफॉर्म ने न केवल आम लोगों को सहुलियत दी बलकी हमारे मेडिकल स्टाप के काम को भी आसान बनाया साथ कि आज चारों तरफ एक विश्वास है उत्सा है उमंग है समाच से लेकर एकोनामी हम हर तप्पे पर देखें हैं आप्टिमिजम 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 ही नजा राता है एक्सपर्ट्स और देश विदेश की अनेक एजंसीज भारत की अर्थिवबस्ता को लेकर बहुत सकारात्मग है आज भारतिये कंपनियों में न सिर्फ रिकॉर्ड इन्वेस्टमेंट आ रहा है बलकि युवाओं के लिए रोजगार के नए आउसर भी बन रहे हैं स्टार्ट अप्स में रिकॉर्ड इन्वेस्टमेंट के साथ ही रिकॉर्ड स्टार्ट अप्स युनिकॉन बन रहे हैं हाउसिंग सेक्टर में भी नई उर्जा दिख रही हैं पिछले महिनों में किये गए कई सारे रिफॉर्म्स कई सारे इनिशेटिव गती शक्ती से लेकर नई ड्रॉन पॉलिसी तक भारत की अर्थववस्ता को और तेजी से आगे बढ़ाने में बड़ी भुमी का निभाएंगे। कोरोना काल में कृषिक छेत्र ने हमारी अर्थववस्ता को मजबूती से संभाले रखा। आज रिकॉर्ड लेवल पर अनाज की सरकारी खरीद हो रही हैं, किसानों के बैंक खातों में सीधे पैसे जा रहे हैं। वैक्षिन के बढ़ते हुए कबरेट के साथ साथ आर्थिक सामाजिक गतिवीदियां हो, खेल जगत हो, टुरिजम हो, एंटरेटेन्मेंट हो, सब तरफ सकारात्म गतिवीदियां तेज हो रही हैं। आने वाले त्योहरों का मौसम, इससे और गति देगा, और शक्ति देगा। साथ क्यों, एक जमाना था, जब मेडिन ये कंट्री, मेडिन भो कंट्री, इसी का बोलवाला था, बहुत क्रेज हुआ करता था। लिकिन आज हर देश वासी ये साक्षात अनुभव कर रहा है कि मेडिन ये इंडिया की ताकत बहुत बड़ी होती है। और इसलिए आज मैं आपसे फिर ये कहूंगा कि मैं हर छोटी सी छोटी चीज जो मेडिन इंडिया हो, जिसे बनाने में किसी भारतवासी का पसीना बहा हो, उसे खरीदने पर जोर देना चाहिए। और ये सब के प्रयास से ही संभव होगा, जैसे स्वच्छ भारत अभियान एक जन अंदोलन है, वैसे ही भारत में बनी चीज खरीदना, भारतियों द्वारा बनाई चीज खरीदना, वोकल फॉर लोकल, ये हमें ब्यहवार में लाना ही होगा। और मुझे विश्वास है, सब के प्रयास से हम ये भी करके रहेंगे। आप याद करिए, पिछली दिवाली हर किसी के मन मस्तिष्क में एक तनाव था। लेकिन इस दिवाली सो करोड वैक्सिन डोज के कारण एक विश्वास का भाव है। अगर मेरे देश की वैक्सिन मुझे सुरक्षा दे सकती हैं, तो मेरे देश का उत्पानन, मेरे देश में बने सामान, मेरी दिवाली और भी भव्य बना सकते हैं। दिवाली के दौरान विक्री की एक तरफ और बाकी साल की विक्री एक तरफ होती है। हमारी यहां दिवाली के समय, तोहारों के समय, विक्री एक दम बढ़ जाती है। सौ करोड वेक्सिन डोश, हमारे छोटे-छोटे दुकान दारों, हमारे छोटे-छोटे उद्देमियों, हमारे रेहडी पट्रिर वाले भाईयों बहनों, सभी के लिए आशा की किरन बन कर आई है। साथियों, आज हमारे सामने अमृत महोत्सव के संकल्ब है। तो ऐसे में हमारी ये सभलता हमें एक नया आत्म विस्वात दिलाती है। हम आज कह सकते हैं कि देश बड़े लक्ष तय करना और उसे हसिल करना बख्षू भी जानता है। लेकिन इसके लिए हमें सतत सावधान रहने की जरूत है। हमें लापरवा नहीं होना है। कवच कितना ही उत्तम हो। कवच कितना ही आधुनिक हो। कवच से सुरक्षा की पूरी गारंटी हो। तो भी। जब तक युद्ध चल रहा है हतियार नहीं डाले जाते। मेरा आग्रह है कि हमें अपने त्यौहारों को पूरी सतर्फ़ता के साथ ही मनाना है। और जहां तक मास्क का सवाल है। कभी कभी जरा लेकिन अब तो डिजाइन की दुनिया भी मास्क में प्रविश्च चुकी है। मेरा इतना ही कहना है। जैसे हमें जूते पहन करके ही बार जाने के आदर लग गई है। बस वैसे ही मास्क को भी एक सहज स्वभाव बनाना ही होगा। जिनको अभी तक वैक्सिन नहीं लगी हैं वो इसे सरवोच्च प्रात्फिकता दें। जिने वैक्सिन लग गई हैं वो दूसरों को प्रेरित करें। मुझे पूरा भरोसा है कि हम सब मिलकर प्रयास करेंगे तो कोरोना को और जल्द हरा पाएंगे। आप सभी को आने वाले त्योवारों की एक बार फिर बहुत बहुत शुक्तामनाएं बहुत बहुत धन्यवाद।